गाइज, अगर आप भी एनपीसीआई सर्वर से aadhaar seeding लिंक करना चाहते हैं तो आप बिल्कुल सही वीडियो पर आए हैं। आज की इस वीडियो में कंप्लीट प्रोसेस बताने वाले हैं, क्योंकि जब आप लोग एनपीसीआई सर्वर को aadhaar seeding से लिंक कर देते हैं तो आप लोगों को पीएम किसान का पैसा, ई श्रम कार्ड का पैसा आप लोगों को मिलने लगता है। जी हाँ गाइज, आज के इस वीडियो में कंप्लीट प्रोसेस बताने वाले हैं, तो वीडियो को अभी से लाइक कर दीजिए, क्योंकि इसी तरीके की नॉलेजेबल वीडियोज़ मैं आप सभी के लिए लाता रहता हूँ। चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। इसके लिए सबसे पहले आपको अपने ippb यानी कि india post payment bank app को लॉगिन कर लेना है। लॉगिन करने के बाद आप लोग को थ्री टैप पर क्लिक करना है। जैसे आप लोग थ्री टैप पर क्लिक करते हैं, इसके बाद आप लोग को यहाँ पर एक ऑप्शन देखने को मिल जाता है सर्विसेज का। सिंपल सा आप लोग को सर्विसेज वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर आप लोग को बहुत सारे ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं, बट आप लोग को यहाँ पर एक ऑप्शन देखने को मिल जाता है aadhaar seeding का। सिंपल सा आप लोग को aadhaar seeding वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसे आप लोग क्लिक करते हैं, आपके सामने कुछ इस टाइप का इंटरफेस आ जाता है। यहाँ पर आप लोग को एरो वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे आप लोग एरो वाले ऑप्शन पर क्लिक करते हैं, यहाँ पर आप लोगों को दो ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं। अगर आप लोगों ने किसी और बैंक में भी aadhaar seeding ऐड कर रखी है तो आप लोगों को यहाँ पर दूसरे वाले ऑप्शन को चूज करना है। अगर आप लोग फर्स्ट टाइम करना चाहते हैं तो आप लोगों को यहाँ पर फर्स्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। फिलहाल के लिए हम फर्स्ट टाइम करना है तो यहाँ पर हम फर्स्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। जैसे हम यहाँ पर क्लिक करते हैं, कुछ इस टाइप से इंटरफेस आ जाता है। यहाँ पर आप लोग को वेरीफाई वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे आप लोग वेरीफाई वाले ऑप्शन पर क्लिक करते हैं, आपके सामने कुछ इस टाइप का इंटरफेस आता है। यहाँ पर आपके आधार नंबर पर एक ओटीपी जाता है। सिंपल सा आप लोग को यहाँ पर उस ओटीपी को डाल देना है। ओटीपी डालने के बाद आप लोग को सबमिट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे आप लोग क्लिक करते हैं, आपके सामने थोड़ा सा स्क्रोलिंग होता है। देन आप लोगों के सामने कुछ इस टाइप का इंटरफेस आ जाता है। यहाँ पर आप लोग को दो ऑप्शन देखने को मिलते हैं। यहाँ पर आप लोग को येस वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे आप लोग येस वाले ऑप्शन पर क्लिक करते हैं, यहाँ पर आप लोग के सामने आप लोग को देखने को मिल जाता है। अगर आपकी किसी दूसरी बैंक में आपका लिंक है तो आप लोग को यहाँ पर देखने को मिल जाता है। यहाँ पर आप लोग को दूसरी बैंक देखने को मिल रही होगी और यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं लिखा हुआ है कि change DBT mapping to IPPB account. Simple सा आप लोग को यहाँ पर कंफर्म वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। यानी कि अगर आप चेंज करना चाहते हैं तो आप लोग को यहाँ कंफर्म वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसे आप लोग कंफर्म वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आता है। देन आप लोग को उस ओटीपी को यहाँ पर डाल देना है। इसके बाद आप लोग को यहाँ पर सबमिट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे आप लोग सबमिट वाले ऑप्शन पर क्लिक करते हैं, आपके सामने कुछ इस टाइप का इंटरफेस आ जाता है। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं लिखा हुआ है request for Aadhaar seeding successful. जी हाँ गाइस, कुछ इस टाइप से आप भी aadhaar seeding कर सकते हैं। उम्मीद करते हैं वीडियो काफी पसंद आई होगी और आपको समझ में आ गया होगा कि आप लोग aadhaar seeding कैसे कर सकते हैं। वीडियो पसंद आई हो वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।